आज हमें बात करनी है नीति आयोग के बारे में, और मैं आप लोगों से हमेशा कहता रहता हूं कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका सिविल सर्विस हो या फिर आपका स्टेट PCS का एग्जाम हो, या आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम भी सेंट्रल लेवल पर होते रहते हैं, आपके स्टेट लेवल पर भी होते रहते हैं। इनके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोग देखिए, और अगर आप लोगों ने देखे होंगे तो आपको मालूम होगा कि इन इनमें आपकी जो महत्वपूर्ण संगठन होते हैं ना, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर के हों या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, उनसे आपकी परीक्षाओं में दो तीन चार क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। तो सभी संगठनों को आप लोगों को कवर करना है। और नीति आयोग की बात करें तो योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया है। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? 15 मार्च 1950 में उसकी स्थापना हुई थी। और नीति आयोग की स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। डायरेक्ट ही क्वेश्चंस दोनों के बारे में पूछ लेगा कि योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी और नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी। या आपसे पूछे कि योजना नीति आयोग किसे प्रतिस्थापित करके आया हुआ है, तो योजना आयोग को। और एक नए संस्था नीति आयोग द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है योजना आयोग को, और जिसमें सहकारी संघवाद की भावना को प्रतिध्वनित करते हुए अधिकतम शासन न्यूनतम सरकार की परिकल्पना की परिकल्पना के लिए बॉटम अप दृष्टिकोण पर जोर दिया गया था। इसके दो हब हैं, एक आप देखिए टीम इंडिया हब राज्यों और केंद्र के बीच इंटरफेस का काम करता है। दूसरा आप देखें ज्ञान और नवो नवोन्मेष हब नीति आयोग के थिंक टैंक की भांति एक काम करता है। इसकी अगर हम लोग संरचना की बात करें तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। जिस समय आप देखिए जो भी प्रधानमंत्री होगा, अभी वर्तमान में नरेंद्र मोदी साहब प्रधानमंत्री हैं, पीएम हैं, तो वो अभी इसके अध्यक्ष हैं। उपाध्यक्ष की बात करें तो प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किया जाता है। अगर हम लोग संचालक संचालक परिषद की बात करें तो सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल संचालन परिषद में शामिल होते हैं। अगर हम क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो इसमें आप देखें विशिष्ट क्षेत्रीय मुद्दों को संबोधित करने के लिए प्रधानमंत्री या उनके द्वारा नामित व्यक्ति मुख्यमंत्रियों और उपराज्यपालों की बैठक की बैठक की अध्यक्षता करता है। तदर्थ सदस्यता की बात करें तो अग्रणी अनुसंधान संस्थानों से बारी बारी से दो पदेन सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं। पदेन सदस्यता की बात करें तो प्रधानमंत्री द्वारा नामित केंद्रीय मंत्रिपरिषद के अधिकतम चार सदस्य इसमें होते हैं। और मुख्य कार्यकारी अधिकारी की बात करें सीईओ की, तो भारत सरकार का सचिव जिसे प्रधानमंत्री द्वारा एक लिखित कार्यकाल निश्चित कार्यकाल के लिए नियुक्त किया जाता है। और विशेष आमंत्रित की बात करें तो प्रधानमंत्री द्वारा नामित विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञ भी इसमें शामिल होते हैं। तो इसमें एक तो अध्यक्ष आपको याद रखना है, एक उपाध्यक्ष याद रखना है, एक आप लोगों को सीईओ याद रखना है अच्छे से। बाकी तो आप देखते हैं बदलते रहते हैं, बहुत सारे नाम हो जाते हैं।
और इसके उद्देश्य की अगर हम लोग बात करें तो राज्यों के साथ निरंतर आधार पर संरचित संरचित समर्थन पहल और तंत्र के माध्यम से सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना, यह मानते हुए कि मजबूत राज्यों के एक मजबूत मजबूत राष्ट्र बनाते हैं। ग्राम स्तर पर विश्वसनीय योजनाएं बनाने के लिए तंत्र विकसित करना और सरकार के उच्च स्तरों पर आप देखिए उन्हें उत्तरोत्तर एकत्रित करना। फिर आप देखेंगे कि यह सुनिश्चित करने के लिए एक विशेष रूप से इसे संदर्भित क्षेत्रों और राष्ट्रीय सुरक्षा के हितों को आर्थिक रणनीति और नीति में शामिल किया गया है और समाज के उन वर्गों पर विशेष ध्यान देना जिन्हें आर्थिक प्रगति से पर्याप्त रूप से लाभ न मिलने का जोखिम हो सकता है। और इसमें आप देखेंगे प्रमुख हितधारकों और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समान विचारधारा वाले थिंक टैंकों के साथ साथ शैक्षिक और नीति अनुसंधान संस्थानों के बीच सलाह प्रदान करना एवं भागीदारी को प्रोत्साहित करना, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों, चिकित्सकों और अन्य भागीदारों के एक सहयोगी समुदाय के माध्यम से ज्ञान, नवाचार, उद्यमशीलता सहायता प्रणाली की स्थापना करना, विकास एजेंडा के कार्यान्वयन में तेजी लाने के लिए अंतर क्षेत्रीय और अंतर विभागीय मुद्दों के समाधान हेतु मंच प्रदान करना। और आप देखेंगे अत्याधुनिक संसाधन केंद्र बनाए रखने, सतत और न्याय संगत विकास में सुशासन और सर्वोत्तम प्रथाओं पर अनुसंधान का संग्रह होने के साथ साथ हितधारकों के प्रसार में मदद करना। अगर आप देखिए कहीं आपसे नीति आयोग और योजना आयोग में अंतर पूछ ले तो ये आप लोग लिख सकते हैं। नीति आयोग एक सलाहकार थिंक टैंक के रूप में काम करता है, जबकि योजना आयोग आप देखें गैर संवैधानिक संवैधानिक निकाय के रूप में कार्य करता था। और दोनों संगठन आप देखिए दोनों संस्थान संवैधानिक नहीं है। संवैधानिक कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में, आर्टिकल में उसकी स्थापना की बात कही गई हो। जैसे चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है, क्योंकि संविधान के अनुच्छेद 324 को अगर आप लोग पढ़ें तो उसमें चुनाव आयोग की व्यवस्था की बात की गई, स्थापना की। जैसे सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में आप देखते हैं कि अनुच्छेद 124 को आप लोग पढ़ें, आर्टिकल 124 को, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है। नीति आयोग इसमें व्यापक विशेषज्ञ सदस्य शामिल होते हैं और योजना आयोग इसमें सीमित विशेषज्ञता थी। नीति आयोग यह सहकारी संघवाद की भावना से कार्य करता है क्योंकि राज्य समान भागीदार है इसमें। योजना आयोग में राज्यों ने वार्षिक योजना बैठकों में दर्श, दर्शकों के रूप में भाग लिया। नीति आयोग प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त सचिवों को सीईओ के रूप में जाना जाता है। योजना आयोग सचिवों को सामान्य प्रक्रिया के माध्यम से नियुक्त किया गया था। नीति आयोग यह योजना के बॉटम अप दृष्टिकोण पर केंद्रित है और योजना आयोग इस, इसने टॉप डाउन दृष्टिकोण का अनुसरण किया था। नीति आयोग इसके इसके पास नीतियां लागू करने का अधिकार नहीं है। योजना आयोग राज्यों पर नीतियों को लागू किया और अनुमोदित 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 परियोजनाओं के साथ धन का आवंटन भी किया। नीति आयोग, इसके पास निधि आवंटित करने का अधिकार नहीं है और जो वित्त मंत्री में निहित है। और योजना आयोग इस, इसे मंत्रालयों और राज्य सरकारों को निधि आवंटित करने का अधिकार भी था, लेकिन अब अधिकार था, अब है नहीं, क्योंकि योजना आयोग जा चुका है, उसकी जगह नीति आयोग आ चुका है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नीति आयोग का पूरा नाम भी आप लोग याद रखिएगा, national institution for transforming India, NITI Aayog का पूरा नाम है। इसके पहले अध्यक्ष आप देखते हैं कि जिस समय इसकी स्थापना हुई थी उस समय प्रधानमंत्री मोदी आ चुके थे, तो पहले अध्यक्ष मोदी साहब थे, नरेंद्र मोदी। पहले उपाध्यक्ष इसके अरविंद पनगड़िया साहब थे और पहले सीईओ अमिताभ कांत थे। और आप देखते हैं कि नीति आयोग के द्वारा कई रिपोर्टें, कई पहले चालू की गई हैं, जिसमें आप देखिए एसडीजी इंडेक्स, एसडीजी इंडिया इंडेक्स, समग्र जल प्रबंधन सूचकांक, अटल इनोवेशन मिशन, सात परियोजना, आकांक्षी जिला कार्यक्रम, स्कूल शिक्षा गुणवत्ता सूचकांक, जिला अस्पताल सूचकांक, स्वास्थ्य सूचकांक, कृषि विपणन और किसान हितैषी सुधार सूचकांक, भारत नवाचार सूचकांक, वुमन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड्स और सुशासन सूचकांक। हो सकता है कि आपसे पूछ ले कि सुशासन सूचकांक किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है, या आपसे पूछ ले कि आकां-, आकांक्षी जिला कार्यक्रम किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है, तो नीति आयोग। इन रिपोर्टों से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इतनी जानकारी मुझे लगता है काफी है। अगर क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो उसका आंसर आप लोग बेहतर तरीके से दे पाएंगे।